हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप लोग ठीक होंगे। तो आज के वीडियो में हम लोग संस्कृत पढ़ने वाले हैं class_10th का, और एक्सरसाइज ये दस है, जिसमें कि मंदाकिनी के बारे में वर्णन किया गया है। मंदाकिनी क्या है तो आप लोग को बताए थे कि मंदाकिनी एक नदी का नाम है, जो ये मंदाकिनी वर्णनम वाल्मीकि द्वारा लिखा गया रामायण से लिया गया है। ये पंचानवे श्लोक में इसका वर्णन किया गया है और इसका विशेष चर्चा कहाँ पे किया गया है तो वो भी आप लोग को बताएंगे अभी। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि मंदाकिनी नदी पश्चिम बंगाल में है और एक चित्रकूट पर्वत आपको देखने के लिए मिलेगा इसी अध्याय में, जो कि झारखंड में है। तो होगा तो हम लोग कभी चलेंगे घूमने के लिए भी। चित्रकूट पर्वत बहुत अच्छा सुने हैं नाम, हम लोग भी चलेंगे। अभी हम गए नहीं हैं, लेकिन आप लोग के साथ चलेंगे। पहले इस एग्ज़ाम को पहले दे लीजिए और मन से पहले तैयारी कीजिए। इस एग्ज़ाम जो आप लोग के नज़दीक में आने वाले हैं, एक से दो मंथ में आपका एग्ज़ाम आ जाएगा। तो I hope आप लोग मन से दिल से अच्छी तरह से पढ़ रहे होंगे। ये आपके ज़िंदगी का फर्स्ट एग्ज़ाम बोर्ड होने वाला है। अगर आप इसको पार कर गए तो आप अग्नि परीक्षा दे दीजिएगा। I hope, जैसा कि हमको लग रहा है कि ये आप लोग के लिए अग्नि परीक्षा ही है। तो चलिए मंदाकिनी वर्णनम के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो मंदाकिनी वर्णन में हम लोग को क्या देखते हैं कि जब चौदह साल का वनवास दिया गया था राम जी को, तो उसी क्रम में ये वनवास जब काट रहा था तो उस समय वो मंदाकिनी नदी को भी देखने के लिए अपने सीता और लक्ष्मण के साथ आए हुए थे और चित्रकूट पहाड़ पर भी वो कुछ दिन रुके हुए थे। तो उन सभी बारों को, उन सभी बारे में हम लोग इस अध्याय में पढ़ेंगे। तो चलिए बिना लेट किए हुए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। ऐसे तो कहानी कहते रह जाएंगे, बहुत देर तक चलेगा कहानी। तो चलिए मंदाकिनी वर्णनम आप लोग को बताएं कि ये रामायण माँ वाल्मीकि महर्षि वाल्मीकि द्वारा लिखा गया है। रामायण उसी के पंचानवे श्लोक में ये मंदाकिनी नदी का वर्णन मिला गया है। तो आपसे पहला अगर ऑब्जेक्टिव आएगा तो पूछेगा कि रामायण किसके द्वारा रचित है, तो आप लोग को बताना कि महर्षि वाल्मीकि द्वारा। ठीक, तो चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि, कि किस छंद में मंदाकिनी वर्णनम पाठ है। तो किस अलंकार में है ये, अनुप्रास में है, ये छंद में है, ये अनुष्टुपम में है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो आंसर होने वाला है सी नंबर हो जाएगा कि किस छंद में मंदाकिनी वर्णनम पाठ है, तो अनुष्टप अनुष्टुपम में ये क्या है, वर्णन किया गया है। ये एक छंद है, अलंकार और छंद हिंदी में एक हिंदी ग्रामर में आता है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो देखिए, मंदाकिनी नदी किसके तालाब के समान दिखाई पड़ रहा है? इंद्र के तालाब के समान या विष्णु के तालाब के समान या शिव के तालाब के समान या कुबेर के तालाब के समान? तो कुबेर राज, कुबेर जो है एक राजा, कुबेर राजा तो बताए थे कि मंदाकिनी का जब वर्णन कर रहे थे राम जी तो सीता को ये बता रहे थे कि देखो मंदाकिनी का जो प्राकृतिक शोभा है, चारों तरफ फूल है, हाँ इसमें सारस हंस ये सब किले कर रहे हैं, तो ये एक लग, ऐसा लगता है कि ये तालाब किसी राजा के तालाब है, कुबेर की तालाब है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कुबेर। तो मंदाकिनी नदी किसके तालाब के समान दिखाई पड़ रहा है? तो आंसर हो जाएगा कुबेर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, कहता है मंदाकिनी नदी किस पर्वत के निकट पड़ती है? तो मंदाकिनी नदी मंदार पर्वत जो कि बांका में है, इसके पर्वत, हाँ मंदाकिनी नदी इसके किनारे है, ये हिमालय या चित्रकूट या राजगीर। तो आपको आंसर क्या बताए थे? इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर होगा चित्रकूट। मंदाकिनी नदी, मंदाकिनी नदी मंदार नहीं होगा, मंदार तो बांका डिस्ट्रिक्ट में है ना। चलिए, मंदाकिनी नदी किस पर्वत के निकट बहती है? तो चित्रकूट नदी के किनारे, यानी चित्रकूट होकर के चित्रकूट पर्वत जो है उसी के, उसी होकर के मंदाकिनी नदी बहती हुई जाती है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर क्या हो गया? सी नंबर चित्रकूट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए आराम से आप लोग। कहता है कि मंदाकिनी नदी का जल किसके पीने से गंदा हो गया? खरगोश, गाय, मोर, हरिन। तो क्या हो जाएगा? हरिन, यानी हिरन को, हिरन जब गंगा की वो उस मंदाकिनी नदी का पानी पी रहा था तो राम भगवान ने क्या बोले थे कि देखो मंदाकिनी नदी का जल हिरन के पीने से क्या हो गया है? गंदा हो गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, रामायण के कल रचनाकार कौन है? तो आपको बताएँ कि रामायण का रचनाकार कौन है? वाल्मीकि, हाँ महर्षि वाल्मीकि। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, कालिदास कौन कौन सी रचना है? कालिदास की कौन सी रचना है? तो कालिदास का लिखा हुआ क्या है? रघुवंशम है। ठीक, और ये रामायण कौन लिखा है? तो महर्षि वाल्मीकि। गीत गोविंद ने क्या लिखा है? जयदेव ने क्या लिखा है? गीत गोविंद। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। हर्षचरित आप लोग दीजिएगा आंसर, हर्षचरित का लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर सेवन, कहता है वनवास प्रसंग में राम सीता लक्ष्मण के साथ कहाँ पहुँचते हैं? जब राम और राम सीता लक्ष्मण वनवास जा रहे थे तो उस क्रम में, हाँ, वनवास जाने के क्रम में वो कहाँ पहुँचे थे? तो तो आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर चित्रकूट पर्वत पर वो पहुँचे थे। ओके, स्वर्णकूट, पर्णकूट ये सब नहीं होगा, आंसर क्या होगा? चित्रकूट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखिए, एट नंबर क्या कहता है? राम किस किसे संबोधित करते हुए मंदाकिनी नदी का वर्णन करते हैं? तो मंदाकिनी नदी का जो वर्णन कर रहा है तो किसको दिखा करके? तो अपनी पत्नी सीता को दिखाते हुए मंदाकिनी नदी का क्या कर रहा था? वर्णन कर रहा था। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, जटा और मृग चर्म कौन धारण किए हुए हैं? जटा और मृग चर्म कौन धारण किए हुए हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नौ का आंसर आपका हो जाएगा मुनि लोग क्या किए हुए हैं? जटा और मृग को धारण किए हुए हैं, इसलिए इसका आंसर क्या आ जाएगा? एक नंबर। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, सीता रामचंद्र की कौन थी? तो आपको पता है कि पत्नी है। पक्षी का पर्यायवाची क्या होता है? ध्वज होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, कहता है दोनों भुजाओं को ऊपर, दोनों भुजाओं को ऊपर कौन उपा कर कौन उपासना करते हैं? तो मुनि मुनि लोग नदी में क्या करता था? गंग मंदाकिनी नदी में स्नान करके दोनों भुजाओं को उठा करके उपासना करता था। किसका? सूर्य का करता था। कौन नृत्य के समान प्रतीत हो रहा है? तो पर्वत वहाँ का कैसा प्रतीत हो रहा था? नृत्य करते हुए पर्वत वहाँ का जो पर्वत जो था कैसा दिख रहा था? नृत्य करते हुए लग रहा था कि पर्वत भी यहाँ का नृत्य नृत्य करता है, डांस करता है, नाचता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, रंग बिरंगे तटों वाली कौन नदी है? तो आपको पता है रंग बिरंगों तटे वाली मंदाकिनी नदी का वर्णन किया गया। हंस सारस से युक्त कौन सी नदी है? तो मंदाकिनी नदी हो जाएगा। यही सिर्फ क्वेश्चन पूछेगा, ये सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग ध्यान में रखते चलिएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, जल के जल के बीच में कौन तैर रहा है? तो सारस और फूल दोनों तैर रहा था। कौन सी नदी प्राकृतिक संपदाओं से घिरी हुई है? तो आंसर क्या आ जाएगा? मंदाकिनी नदी क्या है? प्राकृतिक संपदाओं से घिरा हुआ है, इसलिए सत्रह का आंसर एक हो जाएगा। अठारह का, रघुवंश महाकाव्य के रचनाकार कौन है? तो रघुवंश महाकाव्य के रचना कौन है? तो कालिदास है। विशाल नेत्रों वाली कौन है? सीता की राधा? तो आंसर हो जाएगा सीता, न विशाल नेत्र वाली सीता। क्वेश्चन नंबर बीस, कहता है कि मुनि मुनि लोग किसका उपासना करते हैं? तो मुनि लोग किसका उपासना करते हैं? तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? सूर्य का उपासना करते थे। किसका उपासना करते थे? सूर्य का उपासना करते थे। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की ओर देखते हैं हम लोग। कहता है कि कौन कौन नदी को दोनों ओर से घेरे हैं? तो नदी को कौन दोनों ओर से घेरे हैं? तो वृक्ष तो चारों ओर से घेरा हुआ था और नदी को पर्वत उसको क्या किया हुआ था? दोनों ओर से घेरे हुए थे। चलो, कौन सब स्नान, कौन सब नदी में स्नान कर रहे थे? भक्त लोग, दुर्जन लोग, ऋषि लोग, सज्जन लोग। तो क्या आ जाएगा इसका आंसर? तो ऋषि लोग क्या कर रहा था? नदी में स्नान कर रहा था। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू, इस सबको क्वेश्चन को याद रखना है, ठीक। रामचंद्र जी ने शोभ शोभने संबोध शोभने संबोधन का प्रयोग किसके लिए किया था? लक्ष्मण के लिए, तपस्वी के लिए, गंगा के लिए, सीता जी के लिए। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा answer number, option number D, Sita ji के लिए शोभने शब्द का संबोधन किया था। चलिए, उसकी पत्नी थी ना। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस, कहता है कि जटा जटाजिन धारा डैश वल वल्कोत्र वासास, इस श्लोकांश के रिक्त स्थान में कौन सा पद भरेगा? तो क्या आ जाएगा इसका आंसर हो जाएगा काले। काले मतलब क्या होता है? आप लोग तेजी से कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, सारा अर्थ लिखा है कि इसका क्या क्या अर्थ होता है काले। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर पच्चीस, कहता है कि कालिदास ने किस नदी का वर्णन किया है? कालिदास ने किस नदी का वर्णन किया है? तो इसने भी मंदाकिनी नदी का वर्णन किया है। और महर्षि वाल्मीकि ने भी किस नदी का वर्णन किया है? तो मंदाकिनी का किया है। वाल्मीकि रामायण से कौन सा पाठ संकलित है? तो वाल्मीकि रामायण से कौन सा पाठ संकलित है? तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? मंदाकिनी। क्या आ जाएगा? मंदाकिनी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, मंदाकिनी वर्णनम पाठ में किस नदी का वर्णन है? तो मंदाकिनी नद मंदाकिनी वर्णनम पाठ में किस नदी का वर्णन है? तो मंदाकिनी नदी का वर्णन है। किसका नद, कौन सा नदी का? मंदाकिनी नदी का वर्णन है। ओके, नदी का नाम क्या आ जाएगा? मंदाकिनी। तो सत्ताईस का आंसर क्या आ जाएगा? मंदाकिनी। इस तरह से आपके टोटल कुल मिलाकर के कितना ऑब्जेक्टिव हो गया? सत्ताईस ऑब्जेक्टिव कराएँ। तो इन सभी ऑब्जेक्टिव को आप लोग देख लीजिएगा। और ये सब जो जो है, ये जिसमें जिसमें हम स्टार मार रहे हैं तो ये सब आप याद ही कर लीजिएगा। ये सब बहुत इम्पोर्टेंट है। ये सब देखिए 2021 में बोर्ड मॉडल पेपर में दिया है, फिर बीस, दो हज़ार बीस में पूछा है, बीस का सेकेंड शिफ्ट में पूछा है, ये भी पूछा हुआ। तो ये सभी जितना भी क्वेश्चन हम आप लोग को बताते जा रहे हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, इसलिए सभी को आराम से लिख लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। हम और स्टार लगा देते हैं तो ये भी आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए इसके बाद जितना भी है तो ये भी आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये सब बहुत महत्वपूर्ण है, ये इतना नहीं है लेकिन ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक। इसके बाद ये भी आपका इम्पोर्टेंट है, लगभग इसमें इम्पोर्टेंट ही पक दिए हैं। पक्षी का पर्यायवाची भी पूछ सकता है, द्विज होता है, ठीक। सीता रामचंद्र के कौन थे तो आपको पता है, सीता जो रामचंद्र की पत्नी है। चलिए इस तरह से ये भी पूछेगा, राम किसे संबोधित करते हुए मंदाकिनी नदी का वर्णन करते हैं, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? सीता। इसके बाद वनवास के क्रम, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है। कालिदास ने किसका लिखा है, तो ये सब आपको बार बार आएगा। वनवास में राम ने किसको संबोधित करते हुए कहा था? हाँ सॉरी, वनवास वनवास प्रसंग में राम सीता लक्ष्मण के साथ कहाँ पहुँचे थे? तो चित्रकूट। कालिदास कौन सी रचना की थी? ये सब इम्पोर्टेंट है, ये सब आप लोग देख लीजिएगा। चलिए कुल मिलाकर के सत्ताईस ऑब्जेक्टिव दिए हैं। इस तरह से आप लोग मेरे साथ बने रहे। अच्छा लगे आपके काम के लायक वीडियो है तो आप लोग शेयर और लाइक थोड़ा करते रहिए, जिससे कि इसी तरह से आप लोग को आगे वीडियो बना करके हम देते रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही। आप लोग मन से पढ़िए, अच्छी तरह से तैयारी कीजिए। चलिए bye bye, thank you so much, धन्यवाद।